बड़ते अंगली किवर के और मंगल ग्रह पर धर्ती का एक और महमान पहुँच गया है अमेरिकिया अंत्रिक्ष एजन्सी नासा ने अपने मार्स परसिवरेंस रूवर को सफलता फुलवक लेंड कराया है मैं पाच्वा रूवर भेजने वाला अमेरिका पहला देश बन गया है एक रिपोर्ट देखिए मंगल ग्रह पर धर्ती का एक और महमान पहुच गया है अमेरिकिया अंत्रिक्ष एजन्सी नासा ने अठारा फर्वरे की रात करीब धाई बजे अपने मार्स परसिवरेंस रूवर को जेजरो क्रेटर में सफलता पुलवक लेंड कराया है इसी के साथ अमेरिका मंगल ग्रह पर सबसे ज्यादा रोवर भेशने वाला दुनिया का पहला देश बन गया है वह इस रोवर को मंगल ग्रह पर भेशने का मकसद है प्राचुईन जीवन का पता लगाना, मिटी और पत्थरों का सैंपल लेकर धर्ती पर वापस आना क्रेटर मंगल ग्रह का अतियांत दुर्गमिला का है जेजरो क्रेटर में गहरी खाटियां, तीके पहाड, नुकीले क्लिफ, रेते टीले और पत्थरों का समुंदर है कि लेंडिंग की सफलता पर पूरे समय दुनिया भर के साइंटिस्ट की निगाहे टिकी हुई थी नहीं सकता है कि वहाँ पर जीवन के संकेत मिलें, वही परसिवरेंस मार्स रोवर हजार क्लोग्राम वजनी है जबकि इंजीन्यूटी हलिकॉप्टर 2 क्लोग्राम वजन का है, मार्स रोवर परमानू उठ्जवा से चलेगा यानि पहली बार किसी रोवर में Plutonium को इंधन के तौर पर उप्योग किया गया है यह रोवर मंगल ग्रह पर 10 साल तक काम करेगा इसमें 7 फीट का रोबोटिक आम, तेस कैमरी और एक ड्रिल मशीन है यह मंगल ग्रह की तस्वीरें, वीडियो और नमूने लेंगे साथी आपको बतारे की Perseverance Mark Rover 6 फीट 7 इंच लंबा, 8 फीट 10 इंच चौड़ा और 7 फीट 3 इंच उचा है इसे 30 जुलाई 2020 को अमेरिका के Cape Kenner World Center से लौच किया गया था इस स्पेस्क्राफ्ट को बनाने में 11 साल का समय लगा इसे मिश्वन को पूरा करने में नासा ने लगबग 19 करोर रुपे खर्च किये है वह रोवर मिश्वन के लैंडिंग के वक्त एक महिला लगातार पूरी दुनिया को रोवर की सिति के बारे में जानकारी दे रही थी वह मिला भारते मोल के अमयरिक है साइंटिस्ट है भारतवशी अमयरिकी साइंटिस्ट स्वाती मोहन ने रोवर को मंगल ग्रह पर उतारने में सबसे बड़ी भूमिका निभाई है आपको बता दे स्वाती मोहन नासा की जेट प्रोपेल्शन लैबोरेटरी में काम करती है और ये मार्स परसोवर मिश्वन यानि मार्स 2020 मिश्वन की गाइडेंस नेविगेशन एंड कंट्रोल्स ओपरेशन की प्रमुक है स्पेशल डेस्क आर्या निउस